आपको सहजन की सबसे बड़े फाइदे और सहजन के साथ बेहतरिन फाइदे आपने अक्सर सबजी के दुकान पर या सबड़े आपने लंबी-लंबी हरी-हरी सहजन की फलियां तो देखे होगी आप में से ज़्यादा तर लोग इने मुनिगार के नाम से भी जानते हैं सहजन की फलियां तो देखे होगी जिसे सुर्जने की फलियां भी या कुछ चेत्र में मुगने की फली भी कहा जाता है सहजन की फली के बल स्वाद बढ़ा बनियां स्वाद ही नहीं बलकि सहत और संदर के बेहतरिन गुनों से भरपू है जरूब आज हम आपको बताने जाएं जरूर जानिए mmœud की सफसीब अनगुल फायते क्या क्या हैं तो सबसे पहले में आपको पताने जारो फायता नुमर एक की तौंचाम में होने वाली कोई भी समस्या या तौंचा महिला रोग के लिए सहजन एक बहुत लावकारी सब्जी मानिये सब्जी है या आरवेतिक मानिये कि आरवेतिक है इसकी कोमल पत्यां और फूलों को भी सब्जी के रूप में उप्योग किया जा सकता है जो आपको तौचा की समस्या से दूर रखकर जवाँ बनाए रखने में भी मजदगार होता है इसका फाइदा नमर दो है कि महिलाओं के लिए सहजन का सिवन कितना फाइदे मन्द है कि आप यह अगर आप इस्तिमाल करते हैं और हमेशा ही करते हैं सब्दाम एक दुबार अगर सहजन का प्रयोग करते रहते हैं तो महावारी के समद्धी परचानि करता है इसका पाइदा नमर तीन है कि सहजन में बिटामिन C का उच्छ चेस्थर होता है जी आपने सही सुना कि कि विटामिन C के गोली दोक्टर के देखा लोग खाते नियमत रोग से परयोग करें उनका इन गोली से बच सकते हैं विटामिन C का आस्तर जोंच होता है जो आपकी रोग परतिवरोदक समता को भी बढ़ा कर कई विमारियों से आपकी रच्छा करता है तो अगर आप बिमारी से दूर रहना चाहते हैं तो सहजन से दूरी ना बनाएं सहजन अपने भूजन में इस्तमाद जरू करें चौथा जो लाब है इसका बहुत ज्यादा सर्दी होने पर भी सहजन एक फायद मन्द है इसे पानी में अबाल करें उस पानी की भाब को लेना लेने से बंदनाग भी खुल जाता है और सीने में कर जाकरन है तो भी कम करने में मदद मिलता है इसका फायदा नुमर पांच ज अगड़ाश्था के दौरान इसका सेवन महिलाओं और सीशू के लिए अत्यान फायदा मन्द है अकसर्व आईकल के दौर में गरवश्था के दौरान जब सीशू का जनम होता है तो अगड़ लोग अस्पितल में जाते हैं और आप्राशन करना पोड़ता है तो अगर आप गरबवस्था में इसका सेवन करते रहते हैं तो शिचु के जन्म के समय आने बाली समय समय से आप बच सकते हैं इसके लागा जो सातमा फाइदा है और सातमा और आखड़ी मैं बताने जाड़ा हूं इसमें जैसे बावा सीर जैसे समस्च्या जी हाँ, आपने सही सुना कि बावासीर जची समझते हैं, लाइकल अक्सर सहर में होते जा रहा है, अक्सर मोटर साइकल चलाने, ज्यादा चलाने और हाइस्ट पूट का इस्तेमाल करने, इसके लावा आप सही समय पर भोजन ना करना, पाचन किरिया का खड़ाब होना की करते हैं, रहने से ब्यावासीर और कव्यत की समस्या नहीं होती है, पेट के अन्य बीमारी में भी फाइदमन्द होता है, धन्यवाद, शुक्रिया, इसाथ जानकारिया आपके लिए, अगर इससे कोई लाब हो, आप नीचे की कमेंट बॉक्स में, कमेंट जरूर करें, और नई अपडेट के लिए, बेल आइकन दवाना न भुले, धन्यवाद,